नमस्कार, स्वागत है आपका जस्ट न्यूज़ लाइव पर। मैं हूं निशा कसाना। दोस्तों, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए दिन चर्चाओं में बने रहते हैं। उनके लिए गए कठोर नियम हो या फिर उनकी विदेश दौरे या उनकी कही गई बात, वो कहीं ना कहीं जो है हमारे सुर्खियों का हिस्सा ज़रूर बनती है। इस बार 17 सितंबर को प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिन आने वाला है और इस बार जो चर्चा का विषय है वो है प्रधानमंत्री मोदी को दिया जाने वाला तोहफा। दरअसल ये ऐसा तोहफा है जिसकी दहाड़ से विरोधी पक्ष थर-थर कांप जाएगा। अब आप कहेंगे कि ऐसा कौन सा तोहफा है जो दहाड़ता है और जिसको लेकर चर्चाएं इतनी ज़्यादा चल रही हैं, तो हम आपको बता दें कि 17 सितंबर को प्रधानमंत्री मोदी को जन्मदिन के तोहफे के रूप में आठ अफ्रीकन शेरों को दिया जाएगा। जी हाँ, दरअसल ये तोहफा दे रही है मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की सरकार। आपको बता दें कि शिवराज सिंह चौहान ने कैबिनेट की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह खुलासा किया कि आगामी 17 सितंबर को प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के अवसर पर अफ्रीका से अफ्रीकन चीते भारत लाए जाएंगे और इनको भारत लाने का जो विशेष दिन इसलिए चुना गया क्योंकि उस दिन प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिवस भी है और इस दिन को खास बनाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी भी अपने जन्मदिन के अवसर पर मध्य प्रदेश का दौरा करेंगे। वहां पर प्रधानमंत्री मोदी वहां के कूनो नेशनल पार्क में विजिट करेंगे, जिसके बाद वहां पर जायज़ा लेंगे। और आपको हम बता दें कि इससे पहले जो है भारत में 70 सालों तक चीता देखने को नहीं मिला था। हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के तोहफे के रूप में जो चीते भारत में लाए जा रहे हैं, इनको लाने की कवायद आज की नहीं है, बल्कि एक दशक पूर्व के करीब आप समझ लें कि 2010 में जयराम रमेश, जो कि उस समय के तत्कालीन पर्यावरण मंत्री थे, उनके द्वारा इन चीतों को भारत लाने की पहल शुरू की गई थी। करीब एक दशक बाद इस मामले में एक मोड़ आया, जब 28 जनवरी 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने इन चीतों को भारत लाने की अनुमति दे दी। साथ ही अनुमति देने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण को ये आदेश दिया कि इन चीतों के रहने के लिए वो एक उपयुक्त स्थान का चुनाव करें। कई राष्ट्रीय उद्यानों पर विचार करने के बाद विशेषज्ञों ने मध्य प्रदेश के शिवपुर में स्थित कूनो नेशनल पार्क को चीतों के लिए एक उपयुक्त स्थान के रूप में चुना।
आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत एक ऐसा स्थान है जहां पर दुनिया भर के 70 प्रतिशत बाघ पाए जाते हैं, लेकिन 2006 से पहले हालात कुछ ऐसे नहीं थे। हालात इतने बेकार थे कि बाघों को एक संरक्षित स्थान पर ले जाया जाता था और वहां पर उन्हें संरक्षण करा जाता था, क्योंकि उनकी जो संख्या है वो काफ़ी कम थी। लेकिन भारतीय सरकार के अथक प्रयासों के बाद 2016 के बाद इनकी संख्या में तेज़ी से वृद्धि हुई। आपको बता दें कि 2016 के बाद बाघों की संख्या 3890 तक जा पहुंची। ये एक अच्छी खबर थी हमारे भारत के लिए कि चीतों की भारत में वापसी करीब 70 साल के लंबे अंतराल के बाद हो रही है। जी हाँ, 2050 में आखिरी बार छत्तीसगढ़ में जो है चीता देखा गया था। हालात इतने ज़्यादा ख़राब थे कि सरकार को ऐलान तक करना पड़ा कि जो व्यक्ति चीता देखेगा उसको सरकार पाँच लाख रुपए तक देगी। हालात इतने ख़राब थे कि भारत में चीता देखने तक को नहीं मिल रहा था। लेकिन फिलहाल आने वाले समय में 17 सितंबर को प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के अवसर पर भारत में एक नहीं बल्कि आठ आठ चीते देखने को मिलेंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारे भारत देश में आखिरी बार जो चीता देखा गया था वो करीब 70 साल पहले 1950 के दशक में देखने को मिला था। आपको बता दें कि ये चीता छत्तीसगढ़ में देखने को मिला था। इसके बाद से हालात इतने ख़राब थे कि भारत में चीता ही देखने को नहीं मिला। भारत सरकार को ये ऐलान करना पड़ा कि जो भी व्यक्ति चीते को देखेगा भारत सरकार उसे पाँच लाख रुपए का इनाम भी देगी। लेकिन फिलहाल जो हालात हैं वो आने वाले समय में बेहतर होंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिवस के अवसर पर भारत में एक नहीं बल्कि आठ आठ चीते लाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि अफ्रीका के नामीबिया से ये आठ चीते भारत में लेकर आया जाएगा। आपको बता दें कि जब अपने जन्म दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी कूनो नेशनल पार्क का दौरा करेंगे, उस दिन इन चीतों को वहां पर लेकर आया जाएगा। बताया जा रहा है कि इन चीतों को करीब 30 दिन के लिए क्वारंटीन में रखा जाएगा। इन चीतों को धीरे-धीरे बड़े बाड़ों में शिफ्ट किया जाएगा। उसके बाद छः आठ महीने की कड़ी निगरानी में इनको रखने के बाद उसके बाद ही हम ये देख पाएंगे कि इन चीतों को खुले में छोड़ा जाए या नहीं। तो एक लंबा वक्त लगेगा जब ये चीते जंगल में दहाड़ने को तैयार हो जाएंगे। इसी विशेष खबर के बाद हम आपको ये बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के जन्म दिवस के अवसर पर बीजेपी तो कई सारी तैयारियां कर ही रही हैं, लेकिन शिवराज सिंह चौहान का दिया हुआ ये तोहफा प्रधानमंत्री मोदी को खासा पसंद आएगा। हालांकि विरोधी पक्ष भी इस पर तीखी टिप्पणी कर सकते हैं। देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप बने रहे Just News लाइव के साथ। नमस्कार।